आपको लगता है कि आपकी बुद्धी किसी ने बांधी है अब बुद्धी बांधना पहले तो आप ये समझ ले जब हमारे मन में बहुत ओवर थिंक हम कर रहे किसी विशे को लेकर इतना सोच रहे हैं कि बस सोच रहे है दूसरा है कि हम बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज है मतलब इतने ज़्यादा कन्फ्यूज है कि हमें चीज़े समझ नहीं आ रहे है तीसरा हम जो चीज़े सोच रहे हैं जो चीज़े समझ रहे हैं दिमाग कुछ काम ही नहीं कर पा रहा है जितने सारे विचार आ रहे हैं, नकारतमक्त हो रहे हैं, बहुत तनाव में फिल कर रहे हैं मन किसी काम को करने में नहीं लगता और कई बार तो ऐसा भी होता है कि हम जो देश के लिए लाइफ जी रहे हैं बिल्कुल हताश और निराश हो जाते हैं तो हम बोते व्रम की स्थिती में बन जाते हैं कै कि क्या गलत है, किस पर विष्वास करें, किस पर नहीं करें, कौन सही कह रहा है गलत कह रहा है। तो ये जितनी सारी दिमाग की नकारतमक्ता जो हमें डिसिजन नहीं ले देने पाती है, जो हमारी लाइफ में में आगे नहीं बढ़ने देती है, और हम बस इस पूरे मकड़ जाल में फज जाते हैं, इसे ही कहते हैं बुद्धी को बांध देना, अर्थात बुद्धी का बंध जाना, चीजों को नहीं सोच पाना, चीजों के बारे में नहीं सोच पाना, ऐसे इस्तती अगर आपके जीवन में वरतमान में है, तो ये वीडियो आपकी मदद कर सकता है, जब आपका दिमाग किसी काम में नहीं लग रहा हो, कोई काम करने का मन नहीं हो रहा हो, बार-बार बेचेनी परिशानया, सारीख परिशानया, मानसीग परिशानया से हम जूज रहे है, तो ये वीडियो आपको वो तरीके बताएंगे, पूरी परिस्तिती से बाहर निकलने का, तो यहां से सूडियो को पूरा देखना, चीजों को बहुत बारीकी से समझना और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े कमेंट्स में भूले नात का नाम लिखे अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विशलेशन हमसे करवाना इस्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं आप वाटसप पर अपोइंट्मेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं उसका फीस और शुलक लागोए यह खुद को समझा ले कि जो भी चीज़े हम सोच रहे हैं यह सब जूट है कि हमारी गलत फीमिया है तो इससे आपको बहुत रिलीफ मिलेगी क्योंकि इस तरह की स्तितियों को राहु से जुड़ी हुई परिशानिया कहते हैं और राहु जो सांत होता है वो भगवान शुग के रुद्रभीशेक से भगवान शुग की उपासना करने से शुग चालिसा का पाट करने से यह शुग जी के ग्यारवे रुद्रभा उतार भगवान हनवान जी महराज की आराधना करने से तो हनुमान जी को नियमित रूप से आप दर्शन करें, मंगलवार शनिवार के दिन चोला चड़ाएं और अपने गुरु मंत्र का या हनुमान मंत्र जिसे कहते हैं सीता राम, उनका जब ज़्यादा से ज़्यादा करें बहुत ज़्यादा सोचे नहीं, खुद पर विश्वास रखें और जितना हो से कि खुद को मोटिवेट रखें और सेल्फ मोटिवेट के और आप अगर सरो मोटिवेशनल बुक्स पड़ें, मोटिवेशनल अध्यात्मिक ग्रंद पड़ें